Hello everyone, welcome to ArriveOnlineclasses। और आज हम लोग चैप्टर 5 क्लास प्लस टू जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपका जेनेटिक्स का पोर्शन है। जेनेटिक्स से आपके दो मेजर, अ, चैप्टर्स यहाँ पे हैं। एक तो principle and inheritance and variation है, principle of inheritance and variation, and second molecular basis of inheritance. ये दो चैप्टर हैं। इसमें ऑलमोस्ट सारे जेनेटिक्स के छोटे टॉपिक्स को डिस्कस किया गया है। जितने भी जेनेटिक्स में हम टॉपिक्स होते हैं वो सारे यहाँ पे डिस्कस हुए हैं। लेकिन आपको पता है क्लास प्लस वन और क्लास प्लस टू में उसका कितना डिस्कशन रहता है और हायर क्लासेस में कितना डिस्कशन। लेकिन बेसिक्स जो आप करते हैं वो इन्हीं चैप्टर्स में है। जैसे लॉ है मेंडल्स के, तो वो टेंथ क्लास में भी आपने वही पढ़े हैं और यहाँ पे प्लस टू में भी वही हैं, और आग हायर क्लासेस में जाते हैं तो वहाँ पे भी वही रहते हैं। तो जेनेटिक्स की अगर हम बात करें तो वो क्या है, एक ऐसी ब्रांच है जो कि डील करती है इनहेरिटेंस एंड वेरिएशंस के साथ। अब ये इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन क्या होता है, थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेती हूँ। Inheritance process by which characters possessed from one generation to another. ऐसा प्रोसेस जिसके थ्रू पेरेंट्स से चाइल्ड में करेक्टर जो है वो जाएँगे, उसको हम क्या बोलेंगे, इनहेरिटेंस बोलेंगे। और वेरिएशन, वेरिएशंस का मतलब विविधताएँ, डिफरेंसेस कितने होंगे, उनको हम वेरिएशन बोलते हैं। The degree by which progeny differ from the parent. Progeny word जहाँ पे भी यूज़ होगा इसका मतलब है जो नेक्स्ट जनरेशन बनी पेरेंटल जनरेशन से। प्रोजनी का मतलब जो नेक्स्ट न्यू जनरेशन बन रही है वो कितनी डिफरेंट है अपने पेरेंट्स से, उसमें वो डिफरेंट कैसे होगी, उसमें चेंजेस होंगे, डिफरेंसेस होंगे, उसी को हम वेरिएशंस बोलते हैं in genetics. Next question, What is the main cause for variation? Sexual reproduction is the main and major cause for the variation, क्योंकि आपको पता है, मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस किया था जब हमने सेल साइकिल वाला चैप्टर पढ़ा था कि जो मियोसिस होती है, मियोसिस एंड माइटोसिस पढ़ा था, जिसमें से मियोसिस जो है इन्वॉल्व होती है आपकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्योंकि मियोसिस के जो स्टेजेस है उसमें क्रॉसिंग ओवर होता है, कौन से स्टेज में, पैकेटिन स्टेज में, मियोसिस वन प्रोफेज वन की आपकी पैकेटिन स्टेज जो है उसमें क्रॉसिंग ओवर होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे करेक्टर मिक्सिंग होता है। और आपको पता है जब भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो हाफ एक पेरेंट है दूसरा पेरेंट है, हाफ करेक्टर एक पेरेंट से आते हैं, हाफ दूसरे से आते हैं, और जो न्यू इंडिविजुअल होता है वो हाइब्रिड होता है, विच मीन्स कि उसके पास दो अलग-अलग इंडिविजुअल के करेक्टर्स होते हैं, इसी वजह से उसमें वेरिएशन आती है। तो मेन कॉज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। और अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी डीप में पूछा जाए तो क्या होता है, जो मियोसिस के डिफरेंट स्टेजेस हैं उनकी वजह से वेरिएशन आती है। मेन जो स्टेज इन्वॉल्व होती है क्रॉसिंग ओवर में वो पैकेटिन है, राइट।
Name the Indian breed of cow. इसमें थोड़ा सा जो इनिशियल आपके पेजेस हैं, स्टार्टिंग के कुछ पेजेस हैं जो इस चैप्टर के, उसमें जर्नल से इंट्रोडक्शन देके रखी है, जिसमें से मैं क्वेश्चन निकालना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन ये क्वेश्चन फिर भी जहाँ एक एक लाइन पढ़ के करना पड़ता है कि फिर क्वेश्चन बनाना पड़ता है कि किस तरीके से क्वेश्चन फॉर्म बने या कैसे पॉइंट निकाला जाए वहाँ से, तो वो वो चीज़ें मैंने नोट की हैं, राइट। अगर एक कोई बड़ा टॉपिक है, वहाँ से कोई एंजाइम है, कोई प्रोटीन का नाम है, तो वो ईजी रहते हैं, लेकिन ये जेनेटिक्स से क्वेश्चन निकालना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा था। बट एनीवे चलिए, name the Indian breed of cow, तो साहिवाल काउ की ब्रीड है और ये इंडियन है। Who is the father of genetics, तो हमें पता ही है कौन है, G J Mendel, George Johann Mendel इनका फुल नेम है। फादर ऑफ हेरिडिटी पूछेगा तब भी वही है। मेंडल वर्कड फ्रॉम, तो 1856 से 1863 जो है इन्होंने काम किया है, ये आपको याद रखना है। इन्होंने कितने कंट्रास्टिंग करेक्टर्स लिए थे, सेवन। ये सेवन करेक्टर भी अगर आपको पता होनी चाहिए तो NCERT में आप देख सकते हैं सेवन करेक्टर की लिस्ट बनी हुई है, जिसमें से round shape, wrinkle shape, colour of pod, colour of seed, ठीक है, हाइट ऑफ प्लांट, ये सारे करेक्टर थे। टोटल सेवन इनका नंबर है। When was first time statistic used in the biology? Actually क्या हुआ, मेंडल ने जो काम किया था, मेंडल ने काम किया, उसने बोला मैंने इतने प्लांट लिए, मान लो कोई नंबर वो बोल रहा है, ठीक है, इतने प्लांट लिए, उसको इतने प्लांट के साथ क्रॉस किया, फिर हमारे पास इतने आए, तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन वहाँ पे उसने की थी अपने स्टडी में, मतलब BIOLOGY के साथ साथ उसकी मैथमेटिक कैलकुलेशन भी थी। तो इस ब्रांच को हमने स्टैटिक्स, स्टैटिस्टिक्स बोला। तो ये मेंडल का जो एक्सपेरिमेंट था उस टाइम से ये काम जो मैथमेटिक जो वर्क है, ठीक है, कैलकुलेशन वाला, ये BIOLOGY में भी यूज़ होने लगा, BIOLOGY साइंस में भी यूज़ होने लगा। मेंडल यूज डैश प्लांट, तो पी उन्होंने यूज़ किया था। Which method of pollination is used by Mendel, तो क्रॉस पॉलिनेशन ज़्यादा उसने यूज़ किया था। इनफैक्ट उसने सेल्फ पॉलिनेशन भी यूज़ किया था, लेकिन सेल्फ पॉलिनेशन हाइब्रिड के केस में उसने यूज़ किया था। जब हाइब्रिड बना था उसकी सेल्फिंग की थी फॉर एफ टू जनरेशन। ये चीज़ ध्यान रखना कि मोस्टली क्रॉस पॉलिनेशन उसने एफ वन जनरेशन के लिए किया है। Scientific name of garden pea, जो वही पी इसने मेंडल ने जो यूज़ किया था उसका पाइसियम सटाइवम साइंटिफिक नेम है। नेक्स्ट एफ वन, जब हम क्रॉस बनाते हैं उसमें हम F one F two generation लिखते हैं। ये जो एफ वन है ये स्टैंड करता है फर्स्ट फीलियल जनरेशन और F two second filial generation. जब मेंडल ने क्रॉस पॉलिनेशन की थी, ठीक है, तो उसमें मेंडल ने आर्टिफिशियली पी प्लांट के एंथर को रिमूव कर दिया था और इस प्रोसेस को हम इमस्कुलेशन पढ़ते हैं। जब हमने sexual reproduction in flowering plant किया था, ये क्वेश्चन हमने तब भी किया था, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है। और एक और चीज़, इसमें इस चैप्टर में छोटी-छोटी बहुत सारी टर्म्स हैं, तो साथ के साथ जो चीज़ें एक्स्ट्रा बोली जाती हैं उनको भी नोट करते रहिएगा।
ये जो चैप्टर है इसको दो तीन बार रिवाइज करना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी नई टर्म्स और प्रोसेसेस इसमें हैं, बहुत सारे साइंटिस्ट आएंगे। अभी जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे ये चैप्टर आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे नई चीज़ें आएंगी। डिसऑर्डर्स हैं, फिर पेलियोट्रॉपी, मल्टीपल एलिलिज्म, बहुत सारी नई टर्म्स होंगी, तो उनको साथ के साथ नोट करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडल ने स्टडी किया था और उस टाइम मेंडल ने जीन्स को क्या नाम दिया था? फैक्टर्स। वो जीन नहीं बोलता था, वो फैक्टर बोलता था। मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बारे में बात करें तो इसमें क्या होता था, एक हाइब्रिड के बीच में क्रॉस होता था। उसने क्या किया कि एक जनरेशन ली, मान लो कैपिटल टी कैपिटल टी को स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ क्रॉस करके उसके पास फोर इंडिविजुअल बने थे, एक उसमें कैपिटल टी था, एक स्मॉल, ये हाइब्रिड बन गया। फिर इसकी सेल्फिंग की थी, ठीक है, सेल्फिंग की थी, एक हाइब्रिड, एक ही करेक्टर लिया उसने टॉलनेस का, ठीक है, इसलिए मोनो, एक ही हाइब्रिड की उसने क्रॉस किया, इसलिए इसको हमने मोनो हाइब्रिड क्रॉस बोला। मोनो हाइब्रिड क्रॉस की रेशियो मैंने आगे डिस्कस की है, तब हम बात कर लेंगे इसके बारे में। एलील क्या होता है? The alternative form of genes, ठीक है, ये एलील वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन, जैसे मैंने लिख दिया टॉलनेस के लिए एलील दो एग्जिस्ट करते हैं पी प्लांट में, एक उसने बोला कैपिटल टी कैपिटल टी, दूसरा स्मॉल टी, ये दोनों ही आपस में एलील्स हैं, दोनों कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर्स हैं, ठीक है। ये जो है होमोजाइगस है, ये हिट्रोजाइगस एलील है, ठीक है। हिट्रोजाइगस एलील कैसे हो जाएगा, ये होमोजाइगस कंडीशन है, हिट्रो आ जाएगा जब हाइब्रिड हो जाएगा, कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ में आ जाएगा तो हिट्रोजाइगस एलील्स होंगे। नेक्स्ट हो गए पन्नेट स्क्वायर। पन्नेट स्क्वायर क्या होता है, जब हम क्रॉस बनाते हैं ना ऐसे, जब मान लो मैंने ये क्रॉस बनाया कि हाइब्रिड को मैंने आपस में क्रॉस किया, तो आगे हम इस तरीके से जो आप बुक्स में कई बार देखा होगा, इस तरीके से जो चार्ट बनाते हैं, ये वाला जो बॉक्स है इसको पन्नेट स्क्वायर बोलते हैं। स्क्वायर की फॉर्म में बनता है इसलिए इसको पन्नेट स्क्वायर बोलते हैं। और रोनाल्ड सी पन्नेट ने इसको डिस्कवर किया था, इसी के नेम पे इस स्क्वायर का नाम है। है क्या ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है to calculate the probability of all the possible genotype of the offspring in a genetic cross. जब कोई क्रॉस किया जाता है वहाँ पे जीनोटाइप को देखने के लिए क्या प्रोबेबिलिटी रहती है, उस चीज़ को स्टडी करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, राइट। अब मैंने आपको बोला ये कंडीशन क्या हुई, होमोजाइगस कंडीशन है जब प्योर लाइन एलील सामने होते हैं। जब उसमें मिक्सिंग आ गई तो उसको हिट्रोजाइगस बोलते हैं और इसी कंडीशन को हम क्या बोल देते हैं, हाइब्रिड बोलते हैं, हाइब्रिड। नेक्स्ट, मेंडल के लॉ यहाँ से इम्पॉर्टेंट है। मेंडल ने तीन लॉ दिए थे। मेंडल ने फर्स्ट लॉ जो दिया था वो था law of dominance, second is law of segregation and law of independent assortment. थोड़ा थोड़ा इसको डिस्कस करूँ मैं तो जो लॉ ऑफ डोमिनेंस है वो बोलता है कि कोई ना कोई एक करेक्टर होता है कंट्रास्टिंग करेक्टर। जैसे कि थोड़ा सा मैं ऐसे आपको बताती हूँ, मेंडल ने कहा था, मेंडल ने जब टॉल पी प्लांट को ड्वार्फ पी प्लांट के साथ क्रॉस किया था तो उसके पास जो करेक्टर आए थे, उसके पास जो रिजल्ट्स आएँगे उसमें क्या था, इस साइड उसने एक, अ, गैमेट के प्लांट गैमेट लिख दिए, दूसरी साइड दूसरे capital T small T capital T small T, सारे उसके पास क्या आए थे, हाइब्रिड आए थे। मतलब उसके पास क्या बना, ये जो था रिजल्ट बना इसके फोर इंडिविजुअल। अब मेंडल बोलता है डोमिनेंट। अब यहाँ पे ये मॉर्फोलॉजिकली देखने में कैसा होगा, टॉल होगा, टॉल पी प्लांट होगा। तो इसने बोला कि एक इसमें जो कैपिटल टी है वो डोमिनेंट है, वो अपना अपने आप को मतलब अपना रुतबा दिखा रहा है एक तरीके से, आप ये समझ लो जिस तरीके से क्लास में एक मॉनिटर होता है वो हाईलाइटेड होता है, वैसे ही यहाँ पे कैपिटल टी जो है डोमिनेंट कैरेक्टर है। मतलब उसके साथ चाहे दूसरा है लेकिन वो दूसरे के कैरेक्टर को छिपा देगा, अपने आप को शो करेगा, वो कैरेक्टर जो है डोमिनेंट होता है। क्लियर। और जो छिपा हुआ करेक्टर है वो रिसेसिव होता है। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पे ये जो चीज़ है कि ये जो छिपा हुआ करेक्टर है ज़रूरी नहीं है कि ये ख़त्म हो गया अगली जनरेशन में। ये तो एफ वन जनरेशन आ गई, ठीक है, मैं F one F two generation की बात करती हूँ, तो ये आपके पास एफ वन जनरेशन के करेक्टर्स हैं, एफ वन जनरेशन है। जब एफ टू जनरेशन के लिए क्रॉस करेंगे तो कहीं ना कहीं ये करेक्टर दोबारा से वापस आ जाएंगे। मैं बताती हूँ किस तरीके से। देखिए हमारे पास क्या बना था, हाइब्रिड बने थे। हाइब्रिड की अगर सेल्फिंग कर दो तो आप देखो हमारे पास क्या आएगा। वैसे ही पन्नेट स्क्वायर बना लेंगे, एक साइड एक तरह के गैमेट लिख देंगे, दूसरी तरह दूसरी तरफ हम दूसरी तरह के गैमेट लिख देंगे। अब देखो कैपिटल कैपिटल टी वापस आ गया, यहाँ से कैपिटल टी, यहाँ से स्मॉल टी, यहाँ पे देखो कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी। अब जो एफ वन जनरेशन में छिप गया था दोबारा से देखो अपनी एफ टू जनरेशन में आ गया, और देखो ये भी नहीं था एफ वन जनरेशन में, दोनों वापस से आ गए। तो ये क्या है, दोबारा से आगे अपनी जनरेशन में, तो इंडिपेंडेंटली खुद को कहीं ना कहीं असॉर्ट करते हैं, ठीक है। तो मेंडल के तीनों लॉ पढ़ना ज़रूरी है और तीनों लॉ की अपनी इंपॉर्टेंस रहती है। घुमा के क्वेश्चन अगर कॉम्प्लेक्स करना है पेपर को तो एग्जामिनर पूछ सकता है। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को मैंने आगे भी डिस्कस किया है। साथ में यहाँ पे एक NCERT टॉपिक देती है आपको, that is incomplete dominance. मतलब कि कोई है ही नहीं डोमिनेंट करने वाला, इनकम्प्लीट है। अब मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से। इनकम्प्लीट डोमिनेंस जो है वो स्नैपड्रैगन प्लांट, ठीक है, स्नैपड्रैगन प्लांट में होता है। जहाँ पे क्या होता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस का मतलब है कि वहाँ पे वो खुद को डोमिनेंट कर ही नहीं पाएगा। अब ये भी मैं आपको क्रॉस से बताती हूँ, लाइक यहाँ पे मेरे को थोड़ा ब्लैंक शीट मिल जाए तो मैं अच्छे से बता पाऊँगी। देखो मान लो कोई यहाँ पे जो ये प्लांट है स्नैपड्रैगन प्लांट, उसमें रेड कलर फ्लावर होते हैं, जिसके लिए हमने ये एलील लिख लिया, और इसमें दूसरे फ्लावर्स होते हैं वाइट, उसके लिए हमने स्मॉल are लिख लिया। जब इनका क्रॉस होता है तो हमारे पास फोर इंडिविजुअल बनते हैं जो कि हाइब्रिड होते हैं। अब जिस तरीके से मेंडल ने कहा था तो उसके अकॉर्डिंग तो ये रेड होने चाहिए, क्योंकि ये क्या है, रेड कलर्ड है, और ये क्या है आपके वाइट कलर्ड है। तो डोमिनेंट रेड कर रहा है, इसलिए मेंडल के अकॉर्डिंग ये क्या होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, रेड होना चाहिए था। लेकिन ये पिंक कलर्ड होते हैं, मतलब ना वाइट ने खुद को डोमिनेंट किया ना रेड ने खुद को डोमिनेंट किया, और कलर कुछ और ही आ गया। तो यहाँ पे इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, कोई भी करेक्टर खुद को डोमिनेंट नहीं कर रहा है। इस तरीके के क्रॉस को हम क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट डोमिनेंस बोलते हैं। फोर ओ क्लॉक में भी, फोर ओ क्लॉक प्लांट है उसमें भी ये क्लियरली शो होती है। नेक्स्ट देखिए, मोनोहाइब्रिड रेशियो और डाई हाइब्रिड रेशियो बहुत बार पेपर में पूछा गया है। तो मोनोहाइब्रिड ये जो है मॉर्फोलॉजिकल रेशियो है, जीनोटिपिक रेशियो डाई हाइब्रिड में क्रॉस करना थोड़ा, डाई हाइब्रिड क्रॉस में जीनोटिपिक रेशियो निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। मैंने आगे कहीं नोट किया है, फिर भी मैंने कैलकुलेट करके निकाला हुआ, आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा, मैंने क्या खुद कैलकुलेट करके आपको दिया है, किसी ना किसी आगे क्वेश्चन में मैं आपको बता दूंगी। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में थ्री रेशो वन रहता है फिनोटिपिक रेशो। फिनोटिपिक रेशो क्या बोला मैंने, फिनोटिपिक रेशो, which means बाहर से देखने में कोई कैसा है उसके बेसिस पे हम रेशो निकालते हैं। Three ratio one monohybrid cross बनाइए, देखिए उसमें इंडिविजुअल थ्री रेशो वन ही रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका dihybrid ratio nine ratio three ratio three ratio one, right. When the recessive parent is crossed with the offspring of F1 generation, it is called test cross. ठीक है, टेस्ट क्रॉस बैक क्रॉस ये बहुत बार पूछा गया है। Let me explain to you with the help of cross, ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आए। ओके, तो ये आ गई है हमारे पास ब्लैंक स्लाइड। अब मैं आपको बताती हूँ, मान लो मैं कैपिटल टी कैपिटल टी वाला ही ले लूँगी क्योंकि ज़्यादा माइंड में यही बैठा होता है बच्चों के। तो फर्स्ट जनरेशन में चार इंडिविजुअल बन जाते हैं हमारे पास हाइब्रिड, क्योंकि दोनों से हाइब्रिड आए, ये हमारे पास एफ वन जनरेशन बन जाती है। जब सेम सेल्फिंग, अब यहाँ पे इसी के साथ इसकी सेल्फिंग होगी, ठीक है, तो क्या रिजल्ट्स आते हैं, मैंने आपको चार्ट में बताया कि क्या रिजल्ट आ जाएंगे <clears throat> हमारे पास। अच्छा, इसमें सेकंड रिजल्ट की ज़रूरत नहीं है, एक सेकंड दोबारा से मैं करती हूँ क्योंकि इसमें हमें क्रॉस ही बताना है। हमारे पास चार इंडिविजुअल बन जाएंगे हाइब्रिड, ठीक है, ये हमारे पास एफ वन जनरेशन में बन जाते हैं। अब मैंने कहा कि टेस्ट क्रॉस क्या होता है, when this F one this individual of F one generation is crossed with the recessive parent, ये डोमिनेंट करेक्टर है, ये रिसेसिव है, तो जब रिसेसिव वाले के साथ क्रॉस किया जाएगा उस क्रॉस को हम टेस्ट क्रॉस बोलते हैं। अगर, अगर मान लो किसी भी पेरेंट्स के साथ, या हम रिसेसिव के साथ कर रहे हैं या हम डोमिनेंट, मर्जी है हमारी, कोई इसमें कंडीशन नहीं लगाई है हमें कि आपने रिसेसिव के साथ ही करना है या डोमिनेंट, कोई कंडीशन नहीं है, तो उस क्रॉस को हम बैक क्रॉस बोलते हैं। याद रखना है, ये बैक क्रॉस टेस्ट क्रॉस बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। I think this is now clear to you. चलिए आगे चलते हैं। ये मैंने आपको बता दिया, offspring is crossed with any one of parent, तो उसको बैक क्रॉस बोलते हैं। Next, when we consider one character for cross, तो मैंने बता दिया पहले ही आपको, <coughs> सॉरी, उसको मोनोहाइब्रिड बोलते हैं। जब टू करेक्टर्स को लिया जाता है तो उसको हम डाई हाइब्रिड बोलते हैं। चलिए आगे, ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया, मैंने आपको पहले बता दिया पनेट स्क्वायर जिसने डिस्कवर किया है। अब सेल डिवीज़न जो है वो, अ, which cell division is needed for the cell division. One second, let me clear this concept, मुझे देखना पड़ेगा NCERT कौन से पेज से मैंने क्वेश्चन लिया है। What is the cell division needed for cell division, what is the cell, which cell division needed for, let me check. Yes, <laughs> I find that ये था कि which cell division is needed for, needed for not cell division, segregation. Segregation के लिए जब हम पढ़ते हैं सेग्रीगेशन, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, उस टाइम जो है कौन सा सेल डिवीजन चाहिए होता है, तो मियोसिस। मियोसिस में ही सेग्रीगेशन होता है क्योंकि रिड्यूस हो जाता है नंबर और क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, सेग्रीगेट अलग हो जाते हैं। ठीक है, सच में पता नहीं क्या हो गया था, ये बाय मिस्टेक हो गया था। अच्छा, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन मैंने थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस किया है, वही वाला जो इनकम्प्लीट डोमिनेंस वाला क्रॉस था वो मैंने यहाँ डिस्कस किया है, जो मैंने पहले आपको एक्सप्लेन किया वही चीज़ है कि हाइब्रिड बन जाता है pink coloured F one generation में, एफ टू जनरेशन में दोबारा से करेक्टर आ जाते हैं, चाहे वो डोमिनेंट है चाहे वो रिसेसिव है। और ये, अ, और एग्जाम्पल इनकम्प्लीट डोमिनेंस के क्या हो सकते हैं, डॉग फ्लावर हो सकता है। ठीक है, next codominance, very very important. ABO blood group system जो है वो को डोमिनेंस शो करता है, which means जैसे आप लिखते हो ना A B blood group codominant है, दो, दो जो है आपस में रह रहे हैं, इसको अकेला हम, हम ये नहीं बोल सकते कि ये ए ब्लड ग्रुप है, इसको अकेला नहीं बोल सकते कि B blood group, A B है, को डोमिनेंस साथ में डोमिनेंट कर रहे हैं, ठीक है। अब A B O blood group की आप कुछ मेजर बातें ध्यान में रखेंगे जो मैं आपको यहाँ पे बताने जा रही हूँ। That is A B O blood group system जो है उसके थ्री जीनोटाइप होते हैं। कितने? थ्री, तीन एलील होते हैं उसमें। कौन कौन से? I A, I B and small I. ये तीनों किसके लिए एलील होते हैं, जीन होते हैं, ये भाई साहब होते हैं आपके A B O blood group के लिए। नेक्स्ट देखिए, जो आई ए और आई बी होते हैं ये कम्प्लीटली डोमिनेंट होते हैं आई के ऊपर। मतलब कि चलिए मैं आपको यहाँ समझाती हूँ ये ब्लड ग्रुप का कंसेप्ट। ब्लैक बोर्ड तो है नहीं हमारे पास अभी आजकल। मान लो आई ए, अब ब्लड ग्रुप बनेगा कैसे? जब इन तीनों में से, इन तीनों में से दो कोई भी जीन जो है साथ में आएंगे, स्मॉल आई है ये, ठीक है, इन तीनों में से कोई भी दो साथ में आ जाएंगे तो ब्लड ग्रुप बन जाएगा। अब मैं बताती हूँ आपको किस तरीके से। मान लो हमारे पास आई ए आ गया, फिर इसके साथ मैंने लिख दिया आई, ठीक है, तो ये आई जो है इसके ऊपर हमेशा ही कैपिटल I small आई पे हमेशा डोमिनेंट होगा, तो हमारा ब्लड ग्रुप यहाँ पे हो जाएगा, ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा, ए, क्योंकि इस पे डोमिनेंट है, आई का कोई इफेक्ट ही नहीं है, आई यहाँ पे दिखेगा ही नहीं। इतना समझ आया। नेक्स्ट देखो, अगर यहाँ पे मैं बात करूँ कि आई, वन सेकेंड, ओहो, आई बी के साथ जो है वो स्मॉल आई आ गया, तब भी ब्लड ग्रुप बी ही होगा, क्योंकि ये तो भाई रिसेसिव है, बी डोमिनेंट कर गया। इसके बाद मैं थर्ड एग्जांपल ले लेती हूँ, अगर आई ए और आई बी साथ में आ गए तो हो गया आपका ए बी ब्लड ग्रुप, ठीक है। अब इसके बाद अगर आई कैपिटल नहीं स्मॉल वाला, स्मॉल आई के साथ स्मॉल आई ही आ गया, तब हो गया आपका ओ ब्लड ग्रुप, ठीक है। तो इस तरीके से इन जीन्स को मिला के ब्लड ग्रुप सिस्टम बनाया जाता है, प्रोबेबिलिटी पूछा जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है बहुत बार रिपीट होते हैं और ये क्वेश्चन घुमा के पूछे जाते हैं, जीनोटाइप दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है। बाकी ए पॉजिटिव कैसे होता है, जैसे ए पॉजिटिव बोल देते हैं हम, बी पॉजिटिव बोल देते हैं, ये पॉजिटिव नेगेटिव क्यों होता है, आर एच फैक्टर बोलते हैं हम इसको। ये हम अलग चैप्टर में पढ़ेंगे, मैं अलग आपको बता दूंगी जब हम फिजियोलॉजी करेंगे डिटेल में फिर से, ठीक है। वैसे हमने प्लस वन क्लास में फिजियोलॉजी वाली वीडियोस मैंने अपलोड की हैं, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें, पर मुझे याद नहीं है कि मैंने वहाँ पे ये कंसेप्ट करवाया है आर एच फैक्टर वाला, ये नहीं, ठीक है, मे बी करवाया होगा। चलिए आगे, मैंने वही चीज़ बताई आपको कि आई ए और I B are completely dominant over small I.
A B O also show multiple allelism, means वैसे तो किसी एक करेक्टर के लिए दो ही एलील होते हैं, यहाँ पे क्या है, एक एलील जो है ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, तो मल्टीपल एलीलिज्म इसको हम बोलते हैं, ठीक है। Starch synthesis in plant, pea plant. अब यहाँ पे पता है एक पैराग्राफ में, ये बीच पैराग्राफ में मुझे टॉपिक मिला तो मुझे लगा कि ये इम्पोर्टेंट है तो मैंने यहाँ पे ऐड किया, ठीक है। अब starch synthesis in pea plant, अब क्या मतलब है इसका, जो पी होता है, मटर होगा पॉड के अंदर, वो उसमें स्टार्च का अमाउंट कितना है। आपको पता है रिजर्व फूड मटेरियल है ये प्लांट का, जिसको हम मटर को हम खाते हैं, वो रिजर्व फूड मटेरियल है। और आपको पता है प्लांट में रिजर्व फूड मटेरियल स्टार्च होता है। तो इस स्टार्च के अमाउंट के बारे में यहाँ कुछ बातें लिखी गई थी NCERT में, अब वो चीज़ें आपको बताती हूँ। जो ये सिंथेसिस ऑफ स्टार्च है, इसको एक जीन कंट्रोल करता है, और वो जीन एलिलिक फॉर्म उसकी क्या है, B and B, capital B and small B. अगर जो है, अब ये है रिजल्ट्स कैसे बनेंगे, जैसे देखो ना यहाँ पे <clears throat> हमारे पास कैपिटल बी स्मॉल बी है, जब क्रॉस होगा, ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, कैपिटल बी कैपिटल बी बनेगा एक, और दो हमारे पास कैपिटल बी स्मॉल बी बनेंगे, और एक हमारे पास स्मॉल बी स्मॉल बी बनेगी। ये कंडीशंस होंगी ना। अब ये कंडीशंस क्या शो करेंगी, ठीक है, वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है। क्रॉस बनाने के बाद ये कंडीशंस आएंगी और ये कंडीशंस क्या शो करेंगी, इफ बी बी जीनोटाइप होगा तो क्या होगा, राउंड कलर्ड सीड होंगे और लार्ज होंगे, मतलब स्टार्च का अमाउंट ज़्यादा होगा। अगर small B small B genotype आया तो रिंकल्ड होंगे सीड और स्मॉल, मतलब स्टार्च कंटेंट कम होगा, ठीक है। और अगर हाइब्रिड होगा जीनोटाइप तो राउंड होंगे वो होंगे वो और इंटरमीडिएट साइज होगा, ठीक है, इन दोनों के बीच का साइज होगा। तभी आप देखते हो कुछ मटर के दाने बड़े-बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, वो इसी वजह से होता है कि उनकी उनका जीनोटाइप वेरी करता है। नेक्स्ट डाई हाइब्रिड क्रॉस के बारे में वही है कि Mendel made a cross between two pure plants, दो प्योर प्लांट और उसके टू ही पेयर ऑफ करेक्टर्स उसने लिए थे। दो पेयर करेक्टर के लिए तो डाई हाइब्रिड हो गया, तीन ले लिए ट्राई हो गया, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे जीनोटिपिक रेशियो ऐड करी है, तो आप यहाँ से उसको नोट कर सकते हैं, one ratio two ratio two ratio four ratio one ratio one ratio two ratio two ratio one, ठीक है। ये मैंने खुद कैलकुलेट, आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस बना के, ठीक है। अगर आपको डाई हाइब्रिड ये सब अगर कुछ भी इसमें से जो टॉपिक बेसिक आपको नहीं पता है, you can comment, और मैं अगर आपकी हेल्प कर सकती हूँ, अगर तो मैं पॉसिबल है तो मैं ज़रूर करूँगी। अगर आपको लगता है कि कोई बीच में जैसे चीज़ें चली हैं, अगर कोई चीज़ का नहीं पता लग रहा है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कर सकते हो, श्योरली मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपकी हेल्प करूँ। चलिए आगे, क्रोमोसोम थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस अगला टॉपिक है, और इसमें ही किसने दी थी, बोवेरियन सुतोन ने दी थी। और इसमें से जितने भी क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव के लिए बनते हैं और वन मार्क के लिए, वो यहाँ पे डिस्कस होने वाले हैं। In this In this Boveri ने क्या एक्सप्लेन किया था कि जो रेप्लिकेशन है एंड सेग्रीगेशन है वो सेल साइकिल में होता है, ठीक है। और क्रोमोसोमल थ्योरीज का नाम रखा गया। इसने बोला जो सेग्रीगेशन हो रही है किस चीज़ की हो रही है, क्रोमोसोम की। जो जीन, जैसे मेंडल ने कहा था कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में कि करेक्टर सेग्रीगेट हो जाते हैं, ये इसने इसी थ्योरी को, मेंडल की उसी चीज़ को आगे एक्सप्लेन किया कि होता तो है ऐसा, लेकिन क्रोमोसोम उसको करते हैं, क्रोमोसोम की हेल्प से जो है जीन एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन जाते हैं, ठीक है। Okay, chromosome theory of inheritance, Sutton and Boveri said that Mendelian factor are located on the chromosome. Mendelian factor mean genes, जिसको मेंडल ने फैक्टर बोला था, वो जीन क्रोमोसोम पे होते हैं और वही इनहेरिटेड होते हैं through one generation to another. अब मेंडल की पब्लिकेशन कब हुई थी? जब मेंडल ने अपना काम किया तो वो 1865 में हुई थी। रिकॉग्निशन उसको कब मिली थी? 1900 में, राइट। और तब तक बेचारा मर गया था, तब तक क्या वो मर गया था, और उसके मरने के बाद उसको जो है वो टाइटल मिला जेनेटिक्स, फादर ऑफ जेनेटिक्स का, ठीक है। उसके काम को रिडिस्कवर किसने करा था? डिवेरी, कोरेन एंड वॉन टेस्मार्क ने, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। डिस्कवरी ऑफ क्रोमोसोम 1902 में हुई थी। Two alleles of gene pair are located on homologous site of chromosome. देखो जब सेल डिवीजन सेल साइकिल पढ़ते हैं तो जब हम पैकिटीन की स्टेजेस करते हैं तभी हम क्रॉसिंग ओवर वगैरह देखते हैं, और उस टाइम एक चीज़ और देखते हैं, हम बाइवेलेंट वगैरह बनते हैं, सिस्टर क्रोमेटिन क्या होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होते हैं। होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं सेम पेयरिंग में जो है आमने सामने जिनके कॉन्ट्रास्टिंग फैक्टर एक दूसरे से मैच करते हैं उसको होमोलोगस क्रोमोसोम बोलते हैं। और एलील सेम टू एलील होंगे आमने सामने लोकेटेड होते हैं, ठीक है। चलिए आगे एक्सपेरिमेंट। अब जो सुतोन और बुवेरी ने बोला कि क्रोमोसोम पे वो लोकेटेड होते हैं, उन्होंने जस्ट एक थ्योरी दी, फिर उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किसने किया, एक्सपेरिमेंट किसने किया, वो किया मॉर्गन ने, थॉमसन हंट मॉर्गन ने किया और उसके कलीग थे। उन्होंने मॉर्गन थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस भी इसको बोलते हैं। मॉर्गन ने काम किस पे किया? फ्रूट फ्लाई पे। फ्रूट फ्लाई का कॉमन नेम क्या है? ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर है, ठीक है। यही क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। अब इसमें मैं एक चीज़ आप यहाँ पे और बताती हूँ कि मॉर्गन ने ड्रोसोफिला को ही क्यों चूज़ किया। एक तो ये छोटी सी मक्खी थी और ईजिली मेल और फीमेल करेक्टर को ईजिली देख के पता लगा सकते थे कि बाहर से मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर ईजी थे। दो वीक का ही लाइफ स्पेन होता था और ईजी थी ग्रो करने के लिए, और ग्रोथ के बाद बहुत सारी फ्लाइज जो थी जो नेक्स्ट जनरेशन में मिलती थी, ठीक है। वही चीज़ें लिखी है, टू वीक साइकिल इसका होता है, male and female fly different होते हैं मॉर्फोलॉजिकली। और Morgan did experiment in the year of 1910, ठीक है। Drosophila possesses a large number of easily recognizable traits, trait मतलब कोई character, who said that number of genes stay together in in Inheritance, in inheritance. तो ये किसने कहा था, ये नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो यहीं तक अभी नोट्स बन पाए थे, तो वो मैंने अपलोड कर रही हूँ मैं अभी। और इसके बाद इन कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, let me check in the book, मैं आपको एक आइडिया दे देती हूँ कि नेक्स्ट वीडियो में क्या रहने वाला है। तो लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन है, after that polygenic inheritance, pleiotropy, sex determination in human, in honey bees, in insects, ठीक है। इसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट म्यूटेशन का टॉपिक है, जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं जिसमें मेंडेलियन डिसऑर्डर और क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, यहाँ से तो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। वैसे Bio-Booster series में हम Mendelian disorder, chromosomal disorder discuss कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे हम NCERT बेस्ड क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Yes, if you like my video please like, share and subscribe to my channel. Bye bye.